हेलो फ्रेंड्स, क्या आप pregnant हैं और आपकी खट्टा खाने की बहुत ज़्यादा इच्छा हो रही है और कई लोग क्या आपको मना कर रहे हैं कि आपको खट्टा नहीं खाना चाहिए? तो मैं dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि प्रेगनेंसी में खट्टा खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। जनरली हमारी फिल्मों में भी आपने देखा है या रूटीन लाइफ में भी आपने देखा है कि जैसे ही कोई लेडी खट्टा खाने की डिमांड करती है तो उसे प्रेगनेंसी का साइमल्टेनियसली ये माना जाता है कि किसी को खट्टा खाने की इच्छा है तो यानी कि वो pregnant है। यानी कि खट्टा खाना और pregnant होना बहुत ही साथ साथ से चलने वाली चीज़ है। तो खट्टा खाना इतना ज़्यादा कॉमन है तो फिर कितना खट्टा खाया जा सकता है, कौन-कौन से पदार्थ हैं, कौन-कौन से फल हैं या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो प्रेगनेंसी में सेफली खाई जा सकती हैं और कितनी मात्रा में खाई जा सकती हैं। तो एक सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि खट्टा खाने की इच्छा तो है लेकिन अब खाया क्या जाए, क्योंकि कन्फ्यूज़न ये आता है प्रेगनेंसी में कि अगर हमने कुछ ऐसा खा लिया कि जो हमारे बच्चे को नुकसान करे तो बहुत बड़ी टेंशन हो सकती है। इसलिए इस वीडियो में हम आज बात करने जा रहे हैं कि क्या-क्या आप खा सकते हैं, कितनी मात्रा में खा सकती हैं और कितनी बार खा सकती हैं। तो खट्टा खाना कतई बुरा नहीं है, आप कोई सा भी खट्टी चीज़ जो आपको अच्छी लगती है वो खा सकती है, लेकिन प्रेफरेबली आपको क्या खाना चाहिए। आप खट्टे फल खा सकती हैं जैसे कि आंवला है, नींबू है, इमली है। इसके अलावा आप कैरी ले सकती हैं, कैरी की आप छाछ बना सकते हैं, कैरी की चटनी बन सकती है, कैरी की सब्ज़ी बन सकती है। इसके अलावा नींबू पानी बनाया जा सकता है, कैरी का पानी बनाया जा सकता है और आंवले का चटनी बन सकता है, मुरब्बा बन सकता है और आंवला डायरेक्ट कच्चा भी खाया जा सकता है। इसके अलावा आंवले की कैंडीज़ भी बनती है, आंवले को सुखाया जा सकता है, उस पर कुछ मीठा ऐड किया जा सकता है और उसकी कैंडी बना के आप फ्रिक्वेंटली दिन में दो या तीन बार खा सकती हैं। खट्टा फल खाने का बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि इसमें विटामिन सी होता है और विटामिन सी हमारे को इम्यूनिटी देता है, रोग से लड़ने की शक्ति देता है। इसके अलावा खून बनाने में भी फ़ायदा करता है। जब भी प्रेगनेंसी में आयरन की गोलियां दी जाती है उसके साथ ही विटामिन सी और विटामिन जिंक की गोलियां भी दी जाती है ताकि बॉडी के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा हो सके, ब्लड का फॉर्मेशन अच्छा हो सके, हीमोग्लोबिन का लेवल बढ़ सके। लेकिन यदि आप खट्टी चीज़ें जो कि आर्टिफिशियल हो सकते हैं, जैसे टार्ट्रिक एसिड हो सकता है, सिट्रिक एसिड हो सकता है या और भी केमिकली जनरेटेड खट्टी चीज़ें हो सकती है, वो आपको नहीं लेनी होती है, क्योंकि जो भी केमिकल वाली चीज़ें हैं उनमें प्रिजर्वेटिव एडेड होते हैं, वो बच्चे को नुकसान कर सकते हैं। और हमारे हर वीडियो में हम आपको बताते हैं कि कोई भी प्रिजर्वेटिव एडेड चीज़ आपको नहीं लेनी होती है, कोई भी केमिकली फॉर्म्ड चीज़ है, क्योंकि केमिकल्स का पूरी तरह से वेरिफिकेशन हम लोग नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली वो क्या चीज़ से बने हैं, कैसे बने हैं, तो उनको लेने के लिए हम लोग सलाह नहीं देते हैं। लेकिन खट्टे फल और सब्जियां आप आराम से ले सकती हैं। लेकिन अगर खट्टे फल आप बहुत ज़्यादा मात्रा में खाती हैं तो हो सकता है कि आपके दांतों में खट्टापन हो, आपके मसूड़ों में, आपके मुंह के अंदर थोड़े से रैशेस बन जाएं या खाने पीने की जो समस्या बाद में क्रिएट होती है वो हो सकती हैं। तो हर चीज़ लिमिट में ही अच्छी होती है। और नींबू को डायरेक्ट नहीं खाना होता, नींबू को आप नींबू पानी बना सकती है या नींबू का अचार मुरब्बा आप खा सकती हैं। और अचार के साथ ही अचार और पराठे बहुत कॉमनली खाए जाते हैं, लेकिन अचार के अंदर बहुत ज़्यादा मसाला होता है, बहुत ज़्यादा तेल होता है, तो आपकी एसिडिटी की समस्या को बढ़ा सकता है। तो दिन भर में एक बार आप अचार खा सकती हैं, वो भी लिमिटेड मात्रा में, जिसमें कि तेल और मसाला कम हो, वैसा ही आपको कैरी का अचार या नींबू का अचार आप खा सकती हैं। बिल्कुल मना ही नहीं है अचार खाने की, लेकिन फिर भी थोड़ी मात्रा में आप खा सकती हैं। इसके अलावा आप छाछ ले सकती हैं, वो भी थोड़ी खट्टी हो सकती है। और इसके अलावा अगर आपको बहुत ज़्यादा खट्टा खाने की इच्छा है तो आंवला एक ऐसी चीज़ है कि जो खाया जा सकता है, जो बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं करता और विटामिन सी रिच फ्रूट है। इसके अलावा टमाटर भी खाए जा सकते हैं और खट्टी कैंडीज़ आती हैं जो आप लिमिटेड मात्रा में खा सकती है, लेकिन बाज़ार की चीज़ों के लिए हम बहुत ज़्यादा प्रमोशन नहीं करते हैं क्योंकि उनका हमें इंग्रेडिएंट्स नहीं पता होते हैं, तो हम उनको प्रमोट नहीं करते हैं और उनको सपोर्ट भी नहीं करते हैं। तो मैं समझती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रहा होगा। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।